नमस्कार, VKB NEWS के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर।
बेटी और भतीजे के साथ दुष्कर्म करने वाला आरोपी सलाखों के पीछे। Nagpur के हुडकेश्वर पुलिस स्टेशन की घटना। ऑटो चालकों को घरेलू सिलेंडर बेचने वाले रैकेट का पर्दाफाश, घर में मिले दर्जनों घरेलू गैस सिलेंडर। और गड्ढों से भरी सड़कों पर हो रही है दुर्घटनाएँ। उत्तर Nagpur की कई बस्तियों में समस्याओं का अंबार।
और अब खबरें विस्तार से।
महानगर पालिका चुनाव में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति का निर्णय महाविकास आघाड़ी सरकार ने लिया है, लेकिन कांग्रेस ही उसका विरोध कर रही है। भाजपा विधायक कृष्णा खोपड़े ने चुटकी लेते हुए कहा कि कांग्रेस कंफ्यूज पार्टी हो गई है, उसे हार का भय सता रहा है। शीत सत्र अधिवेशन में इसी सरकार ने एक वार्ड एक सदस्य सिस्टम से चुनाव करना तय कर लिया था। विधायक कृष्णा खोपड़े ने कहा कि सरकार के निर्णय के बाद चुनाव आयोग ने भी एक वार्ड एक सदस्य सिस्टम से चुनाव घोषित किया था। उस समय कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष नाना पटोले ही विधानसभा अध्यक्ष थे और उन्होंने इस सिस्टम का समर्थन किया था। लेकिन फिर महाविकास आघाड़ी सरकार ने मंत्रिमंडल की बैठक में तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति से मुंबई को छोड़कर शेष महाराष्ट्र में चुनाव करने की घोषणा की। इस बैठक में भी कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष पटोले थे, लेकिन अब फिर तीन सदस्यीय प्रभाग सिस्टम का विरोध करते हुए वे दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति से चुनाव की मांग कर रहे हैं। खोपड़े ने कहा कि हार के भय से कांग्रेस की चुनाव मैदान में उतरने की हिम्मत नहीं हो रही है, वह कंफ्यूज हो गई है। पटोले की दोहरी भूमिका भी जनता के सामने आ गई है। उन्होंने कहा कि इस सरकार के एक एक मंत्रियों के घोटाले सामने आने, मराठा व ओबीसी आरक्षण में असफल होने से सत्ताधारी पार्टियां चिंतित हैं। कांग्रेस के बाद राकांपा भी तीन सदस्यीय प्रभाग का विरोध कर रही है। शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने कहा कि एक वार्ड एक सदस्य या दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति का प्रस्ताव तैयार किया है, जल्द ही प्रदेश अध्यक्ष को ये प्रस्ताव भेजा जाएगा। हालांकि राकांपा नेता व उप मुख्यमंत्री अजित पवार के कारण ही बहुसदस्यीय पद्धति अपनाई जा रही है, लेकिन कांग्रेस इसका विरोध कर रही है। Nagpur शहर में महावितरण ने बिजली की बकाया रकम की वसूली के लिए अभियान छेड़ रखा है। बीते एक सप्ताह में उसने 12 लाख से अधिक की राशि जुटा ली है, लेकिन उसकी इस कार्रवाई पर आम लोगों ने आरोप लगाना भी शुरू कर दिया है।
लोगों का कहना है कि महावितरण बड़े बकायेदारों पर कार्रवाई नहीं कर रहा है, सिर्फ छोटे लोगों पर उसकी दादागिरी चल रही है। कई लोगों ने बकाया राशि को किस्तों में लेने के लिए महावितरण के अधिकारियों से गुहार भी लगाई, लेकिन उसका कोई असर नहीं दिखा। उल्लेखनीय है कि पिछले पाँच महीनों में विविध कारणों से बिजली चोरी करने वाले करीब 2000 ग्राहकों के खिलाफ बिजली चोरी की कार्रवाई की गई है। इन ग्राहकों से एक करोड़ से अधिक की वसूली की गई। अधिकारियों का कहना है कि इस मुहिम को और तेज किया जाएगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा टारगेट पूरा हो सके। सूत्रों की माने तो महावितरण ने भी Nagpur शहर मंडल, Nagpur ग्रामीण मंडल, वर्धा, यवतमाल, भंडारा, गोंदिया व चंद्रपुर के अभियंता अधिकारियों को वसूली के टारगेट दे रखे हैं, जिन्हें हाल ही में पूरा करने के सख्त निर्देश हैं। इसलिए सभी अधिकारी अपनी अपनी टीम के साथ टारगेट को पूरा करने के लिए डट गए हैं। आम ग्राहकों का कहना है कि शहर में कई लोग ऐसे हैं जिनके बिल लाखों में हैं, लेकिन अधिकारी उनसे सेटिंग कर बिल में राहत देने के साथ ही उन्हें बकाया जमा करने के लिए समय देते हैं। कई कृपा पात्रों को तो बकायदा किस्तों में बिल जमा करने की सुविधा भी दे रखी है। अधिकारी सुनवाई भी उन्हीं की करते हैं। इस मामले में बीते दिनों पालक मंत्री से भी अपनी शिकायत दर्ज कराई गई थी। इस मामले में पालक मंत्री अधिकारियों को क्या निर्देश देते हैं, इसी का इंतजार लोग कर रहे हैं।
राज्य शासन राजेश टोपे आरोग्यमंत्री आम्हाला आमचा न्याय आम्हाला आमचा न्याय आरोग्यमंत्री।
सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग द्वारा 25 और 26 सितंबर को विविध पदों के लिए परीक्षा ली जानी थी। परीक्षा के लिए अनेक छात्र अन्य जिलों से Nagpur में पहुंच गए थे, लेकिन परीक्षा केंद्रों को लेकर अफरा तफरी जैसी स्थिति रही। नाम अलग और पता अलग होने से छात्र शुक्रवार को दिन भर भटकते रहे। जैसे तैसे केंद्र मिल भी गया, लेकिन शाम को सरकार ने परीक्षा स्थगित करने की घोषणा कर दी। इससे छात्रों को गहरा झटका लगा है। शनिवार को सरकार की अव्यवस्था के खिलाफ पैरामेडिकल छात्रों के संगठन की ओर से विरोध प्रदर्शन किया गया। छात्रों ने मेडिकल कॉलेज परिसर में रैली निकालकर अव्यवस्था के प्रति अपना रोष प्रकट किया। स्वास्थ्य विभाग द्वारा स्वास्थ्य सेवा गट क और ड वर्ग के लिए दो दिन तक परीक्षा ली जानी थी। Nagpur में विदर्भ भर के छात्रों को केंद्र मिले थे। छात्र एक दिन पहले ही पहुंच भी गए थे, लेकिन केंद्रों को लेकर संभ्रम बना हुआ था। इसके बाद शुक्रवार की शाम को सरकार ने परीक्षा स्थगित करने की घोषणा कर दी। इससे छात्रों को मानसिक और आर्थिक नुकसान सहन करना पड़ा। कई छात्रों तो खुद को ठगा सा महसूस कर रहे हैं। सरकार द्वारा योग्य नियोजन नहीं किए जाने के विरोध में paramedical students welfare and alumni association, BSc PMT student association medical की ओर से विरोध प्रकट किया गया। छात्रों ने काला फीता बांधकर मेडिकल परिसर में प्रदर्शन किया। पश्चात अधिष्ठाता कार्यालय के सामने घेराव भी किया।
आंदोलन करण्यामागचं एकच कारण आहे की राज्य शा शासनाद्वारे ही सगळी जी धांदलाधांदल झाली आहे वर्ग क आणि वर्ग ड यांच्यामधल्या ज्या परीक्षा रद्द करण्यात आलेल्या आहे, या परीक्षा रद्द करण्याचा मागच्या कारणामागे असं झालं आहे की यांचे अ, कोणाचे हॉल तिकीट्स त्यांना प्रॉपर मिळालेले नाही आहे, कोणाचं सेंटर्स त्यांना प्रॉपर कळालेलं नाही आहे किंवा जे लोक सेंटर्सवर पोचले आहे त्यांना अर्ध्या रात्री शासन चोवीस तासाच्या आत त्यांना नोटीस देऊन सांगत आहे की तुमच्या प- परीक्षा रद्द झालेल्या आहे. त्याच्यामुळे सगळ्या विद्यार्थ्यांचं व त्यांच्या पाल्यांचं जे काही आर्थिक नुकसान झालेलं आहे त्याच्याच भरपाईसाठी जबाबदार कोण किंवा राज्य शासनाने आमच्या अशा मागण्या आहे पुढील अ, करून की राज्य शासनाने आपलं स्वतंत्र असं एक आयोग निर्माण करावं, त्या आयोगाद्वारे या सगळ्या परीक्षा त्यांनी रूल आउट करायला हव्या, त्यामुळे त्या आमच्या विद्यार्थ्यांना सगळ्या सुव्यवस्था इथे मिळणार, हेच आमची छोटीशी मागणी आहे. समोर येणाऱ्या काळामध्ये जेवढ्याही काही राज्य शासनाकडनं डी एच एस किंवा आरोग्य विभागाच्या भरत्या होणार त्या भरतींसाठी त्यांचं सुव्यवस्थापन असणं हे आमच्यासाठी फार महत्त्वाचं असणार आहे. धन्यवाद.
भले ही डॉक्टर्स तीसरी लहर की तीव्रता से इनकार कर रहे हो, लेकिन हाईकोर्ट द्वारा जारी निर्देश का पालन करते हुए प्रशासन सभी तरह की तैयारी में जुटा है। इसी बीच India Institute of Medical Science AIIMS में तीसरी लहर से निपटने के लिए 150 बेड का बाल रोग विभाग तैयार किया गया है। आधुनिक सुविधाओं से लैस विभाग में सभी तरह के इंतजाम हैं। इतना ही नहीं, मरीजों के साथ आने वाले परिजनों के रहने के लिए भी परिसर में ही धर्मशाला बनाई गई है। यहाँ नाम मात्र शुल्क में रहने की व्यवस्था की जाएगी। ये जानकारी संस्था के संचालक डॉक्टर विभा दत्ता ने दी। केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय के अधीन एम्स ने कोविड की दूसरी लहर में म्यूकरमाइकोसिस के मरीजों को बेहतरीन सेवा दी। आरटीपीसीआर जांच केंद्र महाराष्ट्र और गोवा में स्थापित करने के लिए 100 केंद्रों को मदद करने के लिए आईसीएमआर ने एम्स को मेंटर इंस्टीट्यूट के रूप में घोषित किया था। संस्था एक बार फिर तीसरी लहर से निपटने के लिए तैयार है। डॉक्टर दत्ता ने बताया कि एमबीबीएस की 50 सीटों के साथ शुरू हुए संस्था की मौजूदा क्षमता 125 तक पहुंच गई है। स्नातकोत्तर विभाग में 25 विद्यार्थी प्रवेशित हैं। प्रत्येक विषय के लिए 2 पीजी सीटें उपलब्ध हुई हैं। सुपर स्पेशलिटी में कार्डियोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, पल्मोनरी मेडिसिन और पीडियाट्रिक सर्जरी जैसा आधुनिक सुविधा भी उपलब्ध हुई है। वहीं ज्योतिबा फुले जन स्वास्थ्य योजना, प्रधानमंत्री जन स्वास्थ्य योजना का भी लाभ मरीजों को मिल रहा है। विदर्भ सहित आसपास के मरीजों के लिए एम्स उपयोगी बनता जा रहा है। नई इमारत के निर्माण कार्य में सौर ऊर्जा रूफटॉप का उपयोग किया जा रहा है। इससे बिजली की बचत हो रही है। कोरोना के मरीजों की संख्या ना के बराबर रह गई है। रोजाना आंकड़े दहाई अंक से नीचे ही आ रहे हैं। लोगों में डर का माहौल नहीं के बराबर रह गया है और अब वे बिंदास हो चुके हैं। कोरोना का खौफ निश्चित रूप से कम हो चुका है। यही कारण है कि बाजार में कोरोना से संबंधित उत्पादों की बिक्री नहीं के बराबर रह गई है। अब मास्क कोई खरीद नहीं रहा है। Oximeter, zinc tablet, immunity booster उत्पादों की बिक्री अब कम होती जा रही है। दवा दुकानदार बताते हैं कि दूसरी लहर के बाद अब कोरोना का डर कम हो गया है। यही कारण है कि लोगों को oximeter, immunity booster, zinc tablet की जरूरत ही नहीं पड़ रही है। कोरोना संबंधी दवाई भी नहीं बिक रही है, लेकिन 40% लोग अब भी ऐसे हैं जो मल्टीविटामिन दवाओं का उपयोग कर रहे हैं। ये नियमित रूप से दवाई ले रहे हैं। दुकानदारों ने बताया कि अभी ब्लैक में बिकने वाला रेमडेसिविर दवा अब पड़े-पड़े खराब होने की स्थिति में आ गया है।
दूसरी लहर के बाद लोगों ने बड़े पैमाने पर स्टॉक जमा कर लिए थे, लेकिन इसकी मांग बिल्कुल भी नहीं है। मरीज ही नहीं है तो खरीदी कौन करेगा? ऐसे में माल पड़ा हुआ है। सैकड़ों रेमडेसिविर का एक्सपायरी डेट भी नज़दीक आ रहा है। ऐसे में इसके खराब होने का खतरा बढ़ गया है। इसका अन्य रोगों में भी इस्तेमाल नहीं होता, इसलिए बेकार सा पड़ा हुआ है। पूर्व में मास्क की बिक्री ताबड़तोड़ हो रही थी। हालात ये हो गए थे कि फुटपाथ से लेकर सड़कों के चौराहों तक दुकानें खुल गए थे, लेकिन अब परिस्थिति बदल गई है। कई स्थानों पर दुकानें तो लगी हुई हैं, लेकिन खरीदार गायब हो चुके हैं। मास्क को लेकर भी मानसिकता में शिथिलता आ गई है। लोग घूमने फिरने के दौरान भी मास्क का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। पहले की तुलना में महज बीस फीसदी तक बिक्री रह गई है।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
crime ब्रांच के यूनिट दो की टीम ने गोपनीय जानकारी के आधार पर मानकापुर थाना क्षेत्र में छापामारी कर घरेलू सिलेंडर की गैस ऑटो चालकों को बेचने वाले रैकेट का पर्दाफाश किया। पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर अठारह हजार रुपए का माल जब्त किया है। पकड़े गए आरोपियों में संत ज्ञानेश्वर सोसाइटी ताजनगर निवासी वसीम अब्दुल लतीफ, मोहम्मद जावेद मोहम्मद शकील और रंजना गैस एजेंसी में सिलेंडर डिलीवरी का काम करने वाले बेजनबाग निवासी रमेश कोलते का समावेश है। इसके पहले भी पुलिस गोरेवाड़ा रिंग रोड पर छापे मारकर इस तरह का रैकेट चलाने वालों को पकड़ चुकी है। इस बार पुलिस को जानकारी मिली थी कि संत ज्ञानेश्वर सोसाइटी में रहने वाला वसीम अपने घर से ऑटो चालकों को घरेलू गैस बेचता है। घनी आबादी वाला रिहायशी इलाका होने के बावजूद उसने बड़े पैमाने पर सिलेंडर जमा कर रखे हैं। सुरक्षा को ताक पर रखकर अति ज्वलनशील पदार्थ होने के बावजूद पाइप के जरिए ऑटो में गैस भरी जाती है। खबर के आधार पर पुलिस ने दो पंचों को साथ लेकर वसीम के घर पर छापा मारा।
उसके घर में करीब दर्जन भर घरेलू गैस सिलेंडर दिखाई दिए। ऑटो में गैस भरने के उपकरण भी मिले। सिलेंडर सप्लाई के बारे में पूछताछ करने पर रमेश कोलते का नाम बताया गया। रमेश रंजना गैस एजेंसी में काम करता है। ग्राहकों को जारी किए जाने वाले गैस सिलेंडर वह वसीम को सप्लाई करता था। पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ अत्यावश्यक वस्तु अधिनियम सहित विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है। ऑरेंज सिटी का विस्तार जिस गति से हो रहा है, उसकी तुलना में लोगों को मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल रही है। अभी कई जगहों पर गटर लाइन नहीं बिछी है। पानी की पाइपलाइन का महीनों से काम चल रहा है। कुछ ही हिस्सों में सीमेंट सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है, जबकि अनेक बस्तियों में अब गड्ढों भरी सड़कें ही नसीब हो रही हैं। पार्षदों द्वारा ध्यान नहीं दिए जाने का ही नतीजा है कि जनता को तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। उत्तर Nagpur में अब भी कई इलाकों में विकास दिखाई नहीं देता। जनप्रतिनिधियों द्वारा दावे तो बड़े-बड़े किए जा रहे हैं, लेकिन बस्तियों में घूमने पर नजारा कुछ और ही दिखाई देता है। उत्तर Nagpur के प्रभाग क्रमांक तीन के अंतर्गत आने वाले संघर्ष नगर, टीपू सुल्तान चौक, गरीब नवाज नगर, पवन नगर, पांडे बस्ती, संजीवनी कॉलोनी, यशोधरा नगर, प्रवेश नगर, संगम नगर आदि बस्तियों में हालत ये है कि दोपहिया वाहन की सवारी भी मुश्किल हो रही है। सड़कों पर इतने गड्ढे हो गए हैं कि गिनते गिनते सुबह से शाम हो जाए। इन दिनों बारिश की वजह से पैदल चलना तक मुश्किल हो गया है। बच्चे घर से बाहर नहीं निकल सकते। रात के वक्त लोग स्ट्रीट लाइट बंद रहने पर यहां पता लगाना कठिन हो जाता है कि कहाँ गड्ढे हैं और कहाँ पानी जमा है। परिसर के नागरिक रियाज शेख ने बताया कि क्षेत्र में गटर लाइन की हालत खराब है। कई जगह ढक्कन ही गायब है। बारिश के दिनों में लोगों के घरों में दूषित पानी जमा हो रहा है। सड़कों पर कई सालों से डामरीकरण नहीं हुआ है। यही वजह है कि इन दिनों गड्ढों की भरमार हो गई है। वाहन चलाते वक्त जरा सी चूक हाथ पर तुड़वाने के लिए काफी है। इससे पहले भी महानगर पालिका और जोन कार्यालय में कई बार ज्ञापन दिए गए, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। यही वजह है कि लोगों को अव्यवस्था के बीच जीना पड़ रहा है। नेतागिरी की आड़ में अवैध तरीके से साहूकारी का व्यापार करने वाले जीरो डिग्री बार और लॉन्च के संचालक तपन रमेश कुमार जायसवाल के खिलाफ एक प्रकरण में 500 पन्नों की चार्जशीट दायर की गई है। तपन ने अपनी वसूली के लिए गोलू मलिये जैसे कई अपराधियों को पाल रखा था। पुलिस की जांच में उसकी जालसाजी सामने आई है। इस मामले में crime ब्रांच ने अभ्यंकर नगर निवासी राहुल दलवी की शिकायत पर तपन जायसवाल और उसकी गैंग के रवि लांजेवार, राजीव रेड्डी, प्रवी कलम्बे और श्रीराम नगर निवासी आशीष देवेंद्र तिवारी के खिलाफ अवैध साहूकारी, धोखाधड़ी और फिरौती मांगने सहित विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया था। राहुल ने वर्ष 2016 में तपन से रकम उधार ली थी। इसके बदले तपन ने उनके दो प्लॉट और कार गिरवी रखी थी। कोरे स्टैम्प पेपर पर हस्ताक्षर भी लिए गए। 20 लाख रुपए के बदले 33 लाख रुपए वसूल किए गए। समय समय पर आर्थिक अड़चन होने के कारण राहुल किस्त अदा नहीं कर पाए। इसके लिए तपन उन पर पेनाल्टी चढ़ाता गया। प्लॉट की पावर ऑफ अटर्नी बनाने के नाम पर डरा धमका कर धोखे से सेल डीड के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करवाकर दोनों प्लॉट हड़प लिए।
इसके बाद भी रकम के लिए धमकाया जा रहा था। तपन ने अपनी वसूली के लिए गोलू मलिये जैसे कई अपराधियों को पाल रखा था। पुलिस की जांच में उसकी जालसाजी सामने आई। तपन के खिलाफ ये एक मामला नहीं है, इसके अलावा और तीन मामले भी दर्ज किए गए हैं। एक प्रकरण में पुलिस पहले चार्जशीट दायर कर चुकी है। इस प्रकरण में भी पुलिस को तपन के खिलाफ कई सबूत हाथ लगे हैं। करीब 500 पन्नों की चार्जशीट कोर्ट में दायर की गई है। पहले भी कई बार तपन चर्चा में रहा। वह भाजपा का पदाधिकारी भी था। नेताओं की धौंस जमा कर अपना काम कर रहा था। एमआईडीसी में उसका जीरो डिग्री बार है। इसका निर्माण कार्य भी अनियमित ढंग से किया गया था। पुलिस ने संबंधित विभागों के जरिए इसकी जानकारी इकट्ठा की है। पुलिस उसका अवैध निर्माण तुड़वाने की भी तैयारी में है। इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली एक घटना हुड़केश्वर थाना क्षेत्र में सामने आई। एक नराधम अपनी ही आठ वर्ष की बच्ची को हवस का शिकार बना रहा था। रंगे हाथ पकड़े जाने के बाद एक और सनसनीखेज खुलासा तब हुआ जब भतीजे ने भी अपने साथ अमानवीय कृत्य होने की जानकारी दी। पुलिस ने 40 वर्षीय आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। न्यायालय ने उसे पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। बताया जाता है कि आरोपी तृतीय पंथी बनकर भीख मांगता है, जबकि नौ वर्ष पहले उसका विवाह हो चुका है। वह घर से पुरुष की तरह ही निकलता था और बाद में तृतीय पंथी के भेस में भीख मांगता था। उसकी हरकतों से परेशान होकर सात वर्ष पहले पत्नी घर छोड़कर चली गई। तब से आरोपी और उसकी आठ वर्षीय बेटी बड़े भाई के परिवार के साथ रहती है। बड़ा भाई सुरक्षा गार्ड है और उसकी मां लोगों के घरों में काम करके अपने परिवार को आर्थिक मदद करती है। मां और भाई के घर से बाहर जाते ही वह बेटी के साथ दुष्कर्म करता था। गणेशोत्सव के समय से ये सब चला रहा था। शुक्रवार की दोपहर साढ़े तीन बजे के दौरान मां काम से जल्दी घर लौट आई। कमरे में प्रवेश करते ही पैरों तले जमीन खिसक गई। आरोपी अपनी बेटी के ही साथ दुष्कर्म कर रहा था। मां ने उसे तीन चार थप्पड़ जड़ दिए और नातिन को हुड़केश्वर पुलिस स्टेशन ले आई। पुलिस ने बच्ची को विश्वास में लेकर पूछताछ की। इसी दौरान पता चला कि आरोपी अपने सात वर्षीय भतीजे के साथ भी अप्राकृतिक रूप से दुष्कर्म कर रहा था। बेटी के पहले उसने भतीजे का शोषण किया। पुलिस ने तुरंत उसे गिरफ्तार कर लिया। शनिवार को पुलिस ने आरोपी को न्यायालय में पेश किया। अदालत ने उसे चार दिन की पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। इन दिनों Nagpur शहर में चोरी की वारदात बढ़ती जा रही है। अकेला और सुनसान घर देखकर चोर हाथ साफ कर रहे हैं। इससे लोगों में दहशत का माहौल है। वहीं पुलिस प्रशासन भी चोरों के शातिराना तरीकों से हैरान है। इसी बीच चोरों ने शांतिनगर थाना के अंतर्गत वीएचबी कॉलोनी में घर वालों के रहते मकान में सेंध लगाकर नकद आठ लाख पचपन हजार रुपए पर हाथ साफ कर दिया। पुलिस ने उज्ज्वला पंकज राउत की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार उज्ज्वला पीयूसी सेंटर चलाती है। शुक्रवार की रात उन्होंने पीयूसी सेंटर बंद किया। दुकान में जमा नकद आठ लाख पचपन हजार रुपए खड्डे के बॉक्स में रखे और बॉक्स को अलमारी में रख दिया। भोजन करके पूरा परिवार सोने चले गया। रात साढ़े ग्यारह बजे के दौरान उज्ज्वला को अलमारी की आवाज आई। उन्होंने कमरे में जाकर देखा तो अलमारी खुली थी। नकद का बक्सा और कुछ सोने के जेवरात सहित आठ लाख सतहत्तर हजार रुपए का माल गायब था।
उन्होंने घटना की जानकारी पुलिस को दी। शांतिनगर पुलिस मौके पर पहुंची। जांच में पता चला कि अज्ञात आरोपी ने घर के पिछले दरवाजे से भीतर प्रवेश करके चोरी को अंजाम दिया। पुलिस को संदेह है कि घर की जानकारी रखने वाले किसी व्यक्ति द्वारा ही वारदात को अंजाम दिया गया। फिलहाल अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
तो VKB News के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।